हेलो एवरीवन, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो polity की नई वीडियो के साथ हम फिर आपके सामने हाजिर हैं। तो आज हम डीपीएसपी कराएंगे, संविधान के कुछ स्रोत कहाँ से लिए गए हैं वो कराएंगे और कुछ आपके वायसराय और गवर्नर के बारे में बताएंगे जो प्रमुख हैं, जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं या जो ज़्यादा आपके रेलेवेंट है। नेक्स्ट, तो इस पर ना आपके जो आर्टिकल 36 से लेके 51 तक आपके क्या आते हैं, नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जो कि जिसकी अवधारणा हमने कहाँ से ली है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख जो है संविधान के भाग 4 के अनुच्छेद 36 से 51 तक किया गया है। संविधान निर्माताओं ने यह विचार 1937 यानी भारत आज़ाद होने के पहले ही 1937 में आयरलैंड के संविधान से लिया और आयरलैंड के संविधान में इसे कहाँ से, स्पेन से लिया गया था। ये बात आपको कोई नहीं बताएगा, सिर्फ यही बताएंगे कि आयरलैंड से। हालांकि स्पेन वाली बात पूछी भी नहीं जाएगी, बट आयरलैंड वाली बात पूछी जाएगी, लेकिन अगर आपको पता है तो अच्छी बात है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इन तत्वों को विशेषता वाला बताया है और मूल अधिकार के साथ निर्देशक तत्व संविधान की आत्मा का एवं दर्शन है। ठीक है, तो क्या है आपका, चलिए शुरुआत करते हैं। तो 36 में इसमें राज्य की परिभाषा दी गई है। वहीं 37 में इस भाग में जो समाहित सिद्धांतों को लागू करना, इम्प्लीमेंट करना 37 में है। 38 में दिया गया है राज्य द्वारा, राज्य द्वारा जन कल्याण के लिए सामाजिक व्यवस्था का बढ़ावा, सामाजिक व्यवस्था को बढ़ावा देना। ठीक है, ये किसमें है आपके 38 में। तो 39 में क्या है, राज्य द्वारा अनुसरण किए जाने वाले कुछ नीति सिद्धांत 39 में आएंगे। वहीं 39 ए में आएगा आपका समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सहायता। जो आपको जब आपके ऊपर कोई केस हो जाता है तब आपके पास कोई लॉयर नहीं होता, तो सरकार आपको एक लॉयर देती है। तो वो लॉयर जो देती है वो 39 ए के तहत समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सहायता में आएगा। 39 में सिर्फ क्या आएगा कि राज्य द्वारा अनुसरण किए जाने वाले कुछ नीति सिद्धांत। ठीक है, अब 40 में आते हैं, जो आप आपके आसपास जितने भी ग्राम यानी कि जितने भी गांव हैं उसमें जो पंचायतें होंगी उन सभी का जो गठन है वो आर्टिकल 40 में आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार लगा लीजिएगा। 41 में क्या आता है, कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार तथा सार्वजनिक सहायता, ये आपकी 41 में आती है। कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार और सार्वजनिक सहायता। 42 में आती है न्यायोचित एवं मानवीय कार्य दशाओं एवं मातृत्व सहायता के लिए प्रावधान इसमें दिए गए हैं। 43 में क्या आता है, कर्मचारियों को निर्वाह करने के लिए वेतन। फिर 43 में ए भी है, उसमें क्या है, उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों की सहभागिता। 43 बी भी है, उसमें सहकारी जो समितियां हैं उनको प्रोत्साहन देने के लिए उनको प्रोत्साहन दिया जाता है। 44 में क्या है आपका, नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता, सिविल कोड जो है आपका इसी में आता है।
नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता। अच्छा, 45 में बालपन पूर्व देखभाल तथा छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की शिक्षा। 45 में छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की जो शिक्षा है वो 45 में आती है। 614 वाले आपके मूल कर्तव्य में आती है, ठीक है। और 46 में क्या है, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का कमजोर वर्गों के शैक्षिक आर्थिक हितों को बढ़ावा देना, ये 46 में आता है। 47 में क्या आता है, 47 में आपका जो पोषाहार का स्तर है, यानी आप जो भी पोषण लेते हैं उसका जो स्तर बढ़ाने, जीवन स्तर सुधारने तथा जन स्वास्थ्य की स्थिति बेहतर कराने संबंधी सरकार का जो कर्तव्य है, जो मिड डे मील योजना है ना, वो इसी से इंस्पायर्ड है, ठीक है। 47 आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व। 48 में क्या है, कृषि एवं पशुपालन, इस पर भी स्टार बना लीजिए। 47 पर भी स्टार बना लीजिए। 48 ए में क्या है, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है, इस पर भी स्टार बनता है कि पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीव की सुरक्षा, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा है। 49 में क्या है, स्मारकों तथा राष्ट्रीय महत्व के स्थानों पर वस्तुओं का संरक्षण, है ना। अब ये नीति निर्देशक तत्वों में भी आता है और यही आपने देखा है, इससे संबंधित आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी आया था, ठीक है। स्मारकों को हमें साफ रखना ये हमारा कर्तव्य है, है ना, और उन पे कोई डेंटिंग पेंटिंग जाके अपने नाम वाम नहीं लिख देने हैं, क्योंकि वो आपकी स्मारक है, राष्ट्रीय महत्व के स्थान है। फिर आर्टिकल 50 न्यायपालिका का कार्यपालिका से अलगाव, ये अनुच्छेद 50 में आता है। वहीं 51 यानी इक्यावन में है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन। तो ये तो हो गए आपके, आपने देखा था कि 51 ए में आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो हम पहले करा चुके हैं। तो ये आप एक बार अच्छे से देख लीजिए, एक बार मैं जल्दी से फिर से करा देती हूँ। तो थर्टी सिक्स में है राज्य की परिभाषा, थर्टी सेवन में इस भाग में समाहित सिद्धांतों को लागू करना, वहीं थर्टी एट में है राज्य द्वारा जन कल्याण के लिए सामाजिक व्यवस्था को बढ़ावा देना, थर्टी नाइन में है राज्य द्वारा अनुसरण किए जाने वाले कुछ नीति सिद्धांत, वहीं थर्टी नाइन ए भी है जिसमें समान न्याय के लिए निःशुल्क कानूनी सहायता है, है ना। और वहीं ग्राम पंचायतों का संगठन है आर्टिकल फोर्टी में। फोर्टी वन में कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार और सार्वजनिक सहायता। फोर्टी टू में है न्यायोचित एवं मानवीय कार्यदशाओं एवं मातृत्व सहायता के लिए प्रावधान। फोर्टी थ्री में है कर्मचारियों का निर्वाह वेतन आदि। फोर्टी थ्री ए में है उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों को सहभागिता। फोर्टी थ्री बी भी है जिसमें सहकारी समितियों को प्रोत्साहन है। फोर्टी फोर है नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता। वहीं फोर्टी फाइव में है बालपन पूर्व देखभाल तथा छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की शिक्षा। फोर्टी सिक्स में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति का कमजोर वर्गों के शैक्षिक तथा आर्थिक हितों को बढ़ावा देना। फोर्टी सेवन में है पोषाहार का स्तर बढ़ाने, जीवन स्तर सुधारने, जन स्वास्थ्य की स्थिति को बेहतर करने संबंधी सरकार के जो भी ड्यूटीज़ हैं यानी कर्तव्य हैं वो। 48 में है कृषि एवं पशुपालन का संगठन। 48 ए है पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा। 49 में है स्मारकों तथा राष्ट्रीय महत्व के स्थानों एवं वस्तुओं का संरक्षण। आर्टिकल 50 में न्यायपालिका का कार्यपालिका से अलगाव। 51 में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन देना। तो ये तो हो गए आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व। फिर है आपके संविधान के कुछ स्रोत हैं। देखिए वह सब आपका जब भारत आज़ाद होने वाला था उससे पहले ना एक एक्ट आया था 1935 का, भारत शासन अधिनियम 1935 या 1935। तो भारतीय संविधान के अधिकांश जो उपबंध हैं वो भारत शासन अधिनियम 1935 और विश्व के कई देश के संविधानों से लिए गए हैं। जो जो हमें अच्छा लगा वो हमने ले लिया, कोई कोई एज it और कोई कोई थोड़े से चेंजेस करके। तो हमने यूएसए से क्या क्या लिया है वो जान लेते हैं। उद्देशिका का जो हमारा विचार है, जो आपकी प्रियम्बल है, हम भारत के लोग से जो शुरू होती है वो हम उसका विचार हमने यूएसए से लिया है। न्यायिक पुनरावलोकन की जो शक्ति है वो भी हमने यूएसए से ली है। न्यायपालिका की जो स्वतंत्रता है कार्यपालिका से वो भी हमने यूएसए से ली है। मूल अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स और उपराष्ट्रपति का पद ये भी हमने आपके यूएसए से, और राष्ट्रपति पर महाभियोग आर्टिकल 61 में जो था वो हमने यूएसए से लिया है। कनाडा पे आ जाते हैं। सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था ये कनाडा से है। केंद्र द्वारा राज्यपालों की जो नियुक्ति की जाती है सभी राज्यों में वो भी हमने कनाडा से लिया है। उच्चतम न्यायालय का परामर्शीय न्याय निर्णयन ये भी हमने आपके कनाडा से लिया है। अपशिष्ट शक्तियाँ केंद्र में निहित हैं, जो हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा केंद्र पावरफुल है, तो वो भी हमने कनाडा से लिया है। चलिए आयरलैंड, जिससे अभी हमने नीति निर्देशक तत्व तो पढ़े ही हैं अभी हाल, और राष्ट्रपति के निर्वाचन जो पद्धति है, जो आपने आर्टिकल आपने देखा था 51 से लेकर 62 तक जो आर्टिकल थे वो राष्ट्रपति से संबंधित थे, तो उसमें ना एक एक आर्टिकल था राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, तो वो भी हमने आयरलैंड से लिया है। राज्यसभा में कुछ देखिए निर्वाचन पद्धति हमने आयरलैंड से ली है, वही महाभियोग की प्रक्रिया हमने कहाँ से ली है, यूएसए से। तो जरूरी नहीं है हमने राष्ट्रपति उठा लिया तो उसी जहाँ से राष्ट्रपति लिया वहीं से हम सारी चीज़ें लें, नहीं, हमने सब चीज़ अपने हिसाब से ली है। और राज्य के कुछ सदस्यों का नामांकन राज्यसभा में, सॉरी राज्यसभा में कुछ सदस्यों का नामांकन भी हमने आयरलैंड से लिया है। चलिए अब जिसने हम पे रूल किया ब्रिटेन को देख लेते हैं, इससे हमने क्या क्या लिया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल संसदीय शासन प्रणाली, फिर विधि का शासन, मंत्र मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एकल नागरिकता, द्विसदनीय प्रणाली यानी जो राज्यसभा लोकसभा है वो, विधायी शक्ति, विधायी प्रक्रिया, संसदीय विशेषाधिकार, परमाधिकार लेख, ये सब हमने ब्रिटेन से लिए हैं। अब दक्षिण अफ्रीका से हमने बहुत अच्छी चीज़ ली है, वो है संविधान संशोधन प्रक्रिया। इसीलिए पूरे दुनिया में अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत का ही है। और अगर वो हमारा अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है, ना ही मतलब ना ही हम पूरी तरह से कठोर कह सकते हैं, ना ही हम पूरी तरीके से लचीला कह सकते हैं। तो वो कहीं ना कहीं ये आर्टिकल 368 में आता है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया है ना, 368 में, तो वो हमने दक्षिण अफ्रीका से ली है। वहीं राज्यसभा के जो सदस्यों का निर्वाचन होता है वो भी हमने दक्षिण अफ्रीका से लिया है। जापान से लिया है हमने विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। आगे बढ़ते हैं, और रशिया से हमने क्या क्या लिया है, आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ है ना, मूल कर्तव्य, फंडामेंटल राइट्स हमने यूएसए से लिया है, लेकिन फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हमने ली है वो रशिया से ली है, यूएसएसआर से। प्रस्तावना में जो हमने न्याय जोड़ा है, तीन प्रकार का हम न्याय देते हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, तो ये हमने रशिया से ली है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या क्या लिया है, तो ऑस्ट्रेलिया से हमने लिया है संयुक्त बैठक जो कि राष्ट्रपति बुलाता है। उद्देशिका की जो भाषा है वो हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है। व्यापार, वाणिज्य तथा समागम की जो स्वतंत्रता है वो भी हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है। वहीं समवर्ती सूची हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है, संघ सूची राज्य सूची नहीं, सिर्फ समवर्ती सूची हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है, ठीक है, क्योंकि जो इन दोनों समवर्ती सूची में आ जाता है, जो संघ सूची और राज्य सूची दोनों में नहीं होगा, वो समवर्ती सूची में आ जाएगा, तो जो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। अब कुछ इससे संबंधित कुछ फैक्ट हैं। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च कौन है, तो संविधान है। भारतीय संविधान में आपात उपबंध जर्मनी के वाइमर संविधान से लिए हैं हमने। और राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा जो विधेयक सुरक्षित रखने का उपबंध है वो हमने कहाँ से लिया है, कनाडा के संविधान से। विश्व का प्रथम लिखित संविधान की बात करें हम पूरे इंडिया की, सॉरी पूरे इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड की, तो वो यूएसए का था। लेकिन सबसे बड़ा लिखित संविधान आ जाता है तो वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया का ही है, और सबसे सक्सेसफुल लोकतंत्र भी कह सकते हैं। कभी कभी छुटमुट चीज़ें चल ही रहती हैं, बट don't worry. चलिए अब भारत के प्रथम अंतिम गवर्नर जनरल, जनरल वायसराय, ये सब, ठीक है, गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय, ये हम देखेंगे, है ना। पह-, पहले सिर्फ गवर्नर हुआ करते थे, है ना, फिर गवर्नर जनरल और वायसराय होने लग गए, यानी एक ही बंदे को गवर्नर जनरल भी बोला जाने लगा और वायसराय भी। जब वो, अ, अ, जब वो ब्रिटिश सरकार को प्रेजेंट करता था तब वो वायसराय होता था, और जब वो यहाँ के कार्य संभालता था तब वो गवर्नर जनरल होता था। तो इस चीज़ में आप बिल्कुल क्लियर हो जाए, एक ही इंसान को हम गवर्नर जनरल भी बोल सकते हैं और वायसराय भी बोल सकते हैं, अलग-अलग नहीं होते हैं ये। लेकिन कब से बोला जाने लगा वो चीज़ देख लेते हैं। तो रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के गवर्नर जनरल थे ये पहले, ठीक है, जो सत्रह सौ अट्ठावन साठ में और फिर उसके बाद पैंसठ और सड़सठ में भी आए थे। वारेन हेस्टिंग्स क्या है, बंगाल का गवर्नर, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल। अच्छा ये ना गवर्नर थे, ठीक है। अब गवर्नर जनरल की बात आ रही है तो वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर से लेके चौहत्तर तक बंगाल का गवर्नर, और फिर उसके बाद में इसी को ही ग-, प्रथम गवर्नर जनरल कर दिया। पहले गवर्नर था सिर्फ, फिर इसको गवर्नर जनरल कर दिया कब, सत्रह सौ चौहत्तर से लेके पिचासी के बीच में। तो बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, वारेन हेस्टिंग्स, और गवर्नर कौन थे, रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है, बंगाल का गवर्नर जनरल भारत के प्रथम, अच्छा पहले क्या था ना, बंगाल की, बंगाल में ही चीज़ें होती थी, बंगाल में गवर्नर बना, फिर गवर्नर जनरल बना पहला, फिर उसके बाद क्या वो ही जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो पूरे भारत का बना। वो कब हुआ? ये, ये बने आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक, बंगाल का गवर्नर जनरल 1834 से 35 में बना, ना कि इसमें, क्योंकि भारत के प्रथम पहले ये थे गवर्नर जनरल बंगाल में 1828 से लेकर 34 तक। फिर इन्हीं को ही प्रथम गवर्नर जनरल बना दिया गया भारत का, not on not only Bengal, पूरे भारत के गवर्नर जनरल बना कौन था वो? विलियम बेंटिक। ठीक है, अब लॉर्ड कैनिंग पे आ जाते हैं। तो लॉर्ड कैनिंग पहले गवर्नर जनरल ही था, कब से कब तक? आपका 1856 से लेकर 1858 तक। फिर उसके बाद भारत का प्रथम वायसराय इसको बना दिया गया। यानी मैंने जैसे बताया कि जब वो ब्रिटिश सरकार को प्रेजेंट कर रहे थे तो वो वायसराय कहलाने लगे। तो लॉर्ड कैनिंग था 1858 से, जो आपकी आपको पता ही है कि कब से इन्होंने सरकार को प्रेजेंट करना शुरू किया गया था, जब आपकी अठारह सत्तावन की क्रांति हो गई थी, फिर महारानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र आया था उसके बाद से फिर जो भी यहाँ रहा हेड उसको वायसराय बोला जाने लगा। यानी भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग, भारत के प्रथम governor general Lord William Bentinck, Bengal के प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स और बंगाल का गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव। तो आगे बढ़ते हैं, लॉर्ड माउंटबेटन, ये क्या है? स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। फिर उसके बाद जब ये चले गए तो श्री राजगोपालाचारी स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल बने। प्रथम भी थे और अंतिम भी थे, क्योंकि इसके बाद गवर्नर जनरल का जो कॉन्सेप्ट था वो बिल्कुल पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया और नॉर्मली जो सरकार, जो आपके प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, ये सब होने लगे। तो ये आपका वीडियो होता है यहाँ ख़त्म। I hope video को पसंद आया, पसंद आया तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for listening me.